दोस्तों, वर्तमान समय में यात्रा करने के बहुत से साधन उपलब्ध हैं। उन्हीं साधनों में से एक होता है कार। वर्तमान समय में कई प्रकार की लग्जरी कार सड़कों पर दौड़ती हुई नजर आती हैं। कुछ कार तो अपने हाई स्पीड के लिए भी जानी जाती हैं। दुनिया में सबसे पहली कार भाप इंजन से चलती थी, क्योंकि उस समय तक पेट्रोल को कोई भी नहीं जानता था। आविष्कारकों ने लगातार कार पर परीक्षण किया और तरह-तरह के इंजन बनाए, तब जाकर पेट्रोल और डीजल से चलने वाली कार की खोज की गई थी। इसके बाद गैस से चलने वाली कार का भी निर्माण किया गया था। आपको बता दें कि कार बनने के पीछे किसी एक व्यक्ति का हाथ नहीं है, इसमें कई लोगों की समझ थी, जिस पर पूरी कम्युनिटी ने एक साथ बैठकर चर्चा की, तब जाकर कार का आविष्कार हुआ। आइए अब जानते हैं कार का आविष्कार किसने किया और किस देश में सबसे पहले कार चलाया गया था। कार से पहले भी यातायात के साधनों का निर्माण किया गया था, लेकिन यह सभी यातायात के साधन पूरी तरह से सुरक्षित नहीं थे। इसलिए इंजीनियर एक ऐसा मोटर वाहन बनाना चाहते थे जो कि सुरक्षित हो और लंबी यात्रा के लिए बेहतर हो। इसी को ध्यान में रखते हुए सन 1880 के दशक में कार का निर्माण किया गया था। हालाँकि उस समय तक कार इतनी ज़्यादा सफल नहीं हुई थी। इसके बाद दुनिया में पहली बार सफलतापूर्वक कार का आविष्कार सन अठारह में कार्ल बेंज ने किया था, जो कि एक जर्मन मैकेनिकल इंजीनियर थे। कार्ल बेंज के द्वारा बनाई गई दुनिया की पहली कार इंटरनल कंबशन इंजन द्वारा चलाई जाती थी। पेट्रोल कार का आविष्कार सन अठारह सौ तिरानवे में चार्ल्स दुरैया ने किया था, जो कि एक अमेरिकी नागरिक थे। इसके बाद धीरे-धीरे समय के साथ-साथ सन अठारह तक अमेरिका के अंदर कई मोटर निर्माता कंपनियों की स्थापना की गई थी। इसके बाद सन 1904 में अमेरिका में लगभग 240 कार निर्माता कंपनियाँ हो चुकी थी। अगर हम कार के इतिहास को पीछे छोड़कर वर्तमान समय की बात करें तो आज दुनिया में कार सबसे ज़्यादा यातायात का साधन बन चुका है। दोस्तों, अब बात करते हैं कार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण सवालों पर। दुनिया की पहली कार जो कार्ल बेंज द्वारा बनाई गई थी उसका नाम मोटर वैगन था। यह वर्तमान समय की कार से बिल्कुल अलग थी। इस कार में तीन पहिए होते थे जिनका आकार साइकिल के पहियों के बराबर होते थे। कार्ल बेंज ने कार का आविष्कार सन अठारह ईस्वी में किया था, लेकिन इस आविष्कार के लिए उन्हें पेटेंट जनवरी अठारह सौ छियासी में मिला था। मोटर वैगन कार में लगे इंजन को कार्ल बेंज ने डिजाइन किया था। मोटर वैगन का engine 954 सीसी इंटरनल कंबशन इंजन था। यह अन्य इंजन की अपेक्षा बहुत हल्का था, जिसे शुरू करने के लिए ईंधन के रूप में पेट्रोल का उपयोग किया जाता था। इंजन के अलावा कार्ल बेंज ने इस कार में उपयोग होने वाले कुछ पुर्जों को भी बनाया था, जिसमें स्पार्क प्लग, गियर शिफ्टर्स और कार्बोरेटर आदि शामिल थे।
कार्ल बेंज ने मोटर वैगन का पहला मॉडल बनाने के बाद इसके दो मॉडल और तैयार किए थे, जिसमें मॉडल टू में 1.5 और मॉडल थ्री में टू हॉर्स पावर के इंजन को लगाया था। मॉडल नंबर थ्री में ज़्यादा हॉर्स पावर का इंजन होने की वजह से इसकी स्पीड 16 किलोमीटर प्रति घंटा हो गई थी। कार्ल बेंज के द्वारा बनाई गई मोटर वैगन को 5 अगस्त सन अठारह सौ अट्ठासी को सबसे पहले उनकी पत्नी ने अपने दो बच्चों के साथ 105 किलोमीटर की सबसे लंबी यात्रा तय की थी। कार्ल बेंज की पत्नी का नाम बेर्था बेंज था। कार्ल बेंज ने कार बनाने से पहले अपना खुद का एक लोहे का कारखाना शुरू किया था। इस कारखाने की वजह से कार्ल बेंज को भारी नुकसान हुआ था, जिसकी वजह से कुछ समय बाद उन्होंने यह कारखाना बंद कर दिया। इसके बाद कार्ल की पत्नी बेर्था बेंज ने कार्ल बेंज को आर्थिक रूप से मदद करके मोटर वैगन कार को बनाने के लिए कहा था, जिसके बाद उन्होंने यह कार बनाई थी। कार्ल बेंज ने तीन पहियों वाली कार के बाद सन उन्नीस सौ चौरानवे को बेंज वेलो कार बनाई थी, जो कि पहली चार पहियों वाली कार थी। इस कार में थ्री हॉर्स पावर का इंजन लगा हुआ था। इस कार की स्पीड 20 किलोमीटर प्रति घंटा थी। चार पहियों वाली सबसे पहली कार वेंज वेलो थी। वेंज वेलो कार दुनिया की पहली कार थी जिसका प्रोडक्शन आम लोगों के लिए शुरू किया गया था। उसके बाद तरह-तरह की कारों का निर्माण होता रहा, लग्जरी कारें भी बनती रहीं और आज के समय में कार एक सुविधाजनक वाहन हो गया है लंबी यात्रा करने के लिए।